Hello friends, मैं हूँ शायन and welcome to my channel. आज इस वीडियो के अंदर में मैं आप लोग को जियो कोईन के बारे में बताने वाला हूँ जो की एक cryptocurrency है. तो friends ये जियो कोईन क्या है? कब जियो कोईन को launch किया जा सकता है? और अगर आप investment करना चाते हो तो आप कैसे जियो को खरीच सकते हो? ये पूरी बाते जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए. और अगर इन केस अभी तक आप लोगोंने मेरा चैनल को subscribe नही किया है तो फटा-फट से कर दीजिए क्यूके मैं आप लोगों के लिए रोजाना ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो लेके आता रहता हूँ. तो फ्रेंट्स सीधा टॉपिक पे आ जाते है कि जियो कोईन क्या है? वोट इस जियो कोईन? तो मैंने आप लोगों को अल्रेडी बता दिया है कि जियो कोईन एक क्रिप्टो करेंसी है. लेकिन जियो कोईन को अच्छी तरह से समझने के लिए हम लोगों को सबसे पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि क्रिप्टो करेंसी क्या है? तो फ्रेंट्स क्रिप्टो करेंसी को आप डिजिटल कैश कह सकते हो, आप वर्चूल मानी कह सकते हो, जिसे आप महसूस नहीं कर सकते, छू नहीं सकते, आप आपके फिजिकल वालेट या फिर पर्स में स्टोर नहीं होता है और यह ब्लॉक्चेंड क्या है यह ब्लॉक्चेंड एक डिजिटल लेजर है जिसके अंदर में फिजिकल ट्रांजक्शन की डेटा को स्टोर किया जाता है ताके इस रियल टाइम पे अक्सेस या शेर किया जाए फ्रिंड्स क्रिप्टो करेंसिस जो है वो किसे भी इंडिया की बात करते हैं तो यहां पे भी गवर्णमेंट हम लोगो को क्रिप्टो करेंसिस में इन्वेस्ट करने के लिए इंकरेज नहीं करता है क्यूंके अगर आप क्रिप्टो करेंसिस में डील करते हो तो गवर्णमेंट को जो है कोई भी टैक्स नहीं मिलता है किसी भी पल जो है वो नीचे जमिन पे आके गिर सकता है, मतलब कि अगर आपके पास cryptocurrencies है, आज आप अमीर है, तो कल सुभे नीन से उठते ही आप नीचे आके गिर सकते हो, आप भीकारी भीद बन सकते हो, फ्रेंड यहां के क्रिप्टो करेंसिस के अंदर में हम लोगो डिफरेंट टाइप्स का करेंसिस देखने को मिलता है या पर आप कोईन्स कह सकते हो जिसमें सबसे ज़ादा पॉपुलर है बिटकोई बिटकोईन को 2009 में शतोशी नाकाबो तो बोलके एक अन्नोन आदमी ने तयार किया था और उसके बाद से हम लोगो क्रिप्टो करेंसिस के अंदर में मुनेरो, इथेरियम, लाइट कोईन जैसे बहुत सारे ऐसे कोईन्स है जो की हम लोगो मिलना चालू हो गया है और यहाँ पे इस लिस्ट के अंदर में अभी लेटिस्ट एडिशन है जियो कोईन्स यहाँ पे जियो कोईन्स भी वही सेम ब्लॉक्चेन टेकनोलोजी को इस्तेमाल करने वाले हैं लेकिन जियो जो है यहाँ पे कुछ अलग किसम का करना चाते है बलके वो यहाँ पे प्राइसिंग क्या होने वाली है तो फ्रेंज यहाँ पे फिलाल जियो तो इंडिया के अंदर में बहुत ही अच्छा मार्केट है उसका जियो का शेर जो है वह अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो ऐसा माना जा रहा है कि जियो कोईन को जो प्राइसिंग वो 64-65 रुपई के अंदर में हो सकती है यानि कि यूएस का एक डॉलर और फ्रेंज अब जैसे की प्राइसिंग के बारे में बात हो गई है तो अब सवाल यह उठता कि अगर आप चाहो तो आप कैसे जियो कोईन में इंवेस्ट कर सकते हो या फिर आप जियो कोईन को कैसे खरीच सकते हो तो य जियो कोईन के उपर ट्रान्बाइक्शन कर सकते हो, जियो को बेच सकते हो जिसके लिए आप आपका डेवीट कार्ड नेट बैंकिंग को इस्तेमाल कर सकते हैं तो यहां पर प्रेंज अभी तक जो है रिलाइंस जीयो की तरफ से कोई official statement नहीं आया है लेकिन ऐसा हो सकता है कि 2018 का end या फिर 2019 में जो है हम लोग को Jio coin मिल सकता है लेकिन ये बात तो साब जाहिर है कि Jio तभी Jio coin को launch करेगा जब world के अंदर में crypto currencies का market अच्छा रहेगा वरना Jio लोगों को जो है motivate कर नहीं पाएगा Jio coin में invest करने के लिए तो friends उमीद करता हूँ आप लोगो Jio coin के बारे में सारे details पता चल चुका है और मेरा ये video भी आप लोगो को पसंद आया है और अभी तक आप लोगो ने मेरा इस video को अगर like और share नहीं किया है तो फटा फट से कर दीजिए और channel को subscribe करना मत भूलिएगा क्यूंके मैं आप लोगो के लिए रोजाना ऐसे ही interesting videos लेके आता रहता हूँ और अगर आपको इस video में कुछ भी कहना है कोई भी सवाल है ये सुझाओ है तो आप नीचे comment section में जाके type कर सकते हैं तब तक के लिए इस video में बस इतना ही मिलते हैं अगले video में peace